दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? बरसात के मौसम में आप सभी इंजॉय कर रहे होंगे अपने plants के साथ, और यही सही वक्त है plants को लाना, plants को मल्टीप्लाई करना और एक प्लांट से ढेरों plants बना लेना। जी हाँ दोस्तों, मुझे मेरा मन नहीं भरता है एक पौधे से। मैं चाहती हूँ दुनिया के सभी पौधों का कलेक्शन मेरे घर में हो, और क्यों ना हो, ये plants होते ही ऐसे हैं कि आपको एकदम अट्रैक्ट करते हैं। आप नर्सरी में जाते हो ना दोस्तों, आपका मन करता है ये भी ले लूँ, ये भी ले लूँ, मोर पंखी भी ले लूँ। और ये देखिए दोस्तों, प्यारा सा ये जो प्लांट है हैंग कर दिया है मैंने। एक छोटी सी कटिंग मैं लेकर आई थी और ढेर सारे इसके, अ, पप्स निकल गए हैं। और ये देखिए दोस्तों, money plant, shaded money plant हैं, वेरीगेटेड मनी प्लांट। ऐसे तो मेरे पास मनी प्लांट का ये वैरायटी है, आप देख रहे हैं पूरा यहाँ झाड़ जंगल सा बन गया है। और मैं तो ये वेरीगेटेड प्ला-, मनी प्लांट लगाना चाहती थी। एक कटिंग से मैंने कई डिब्बे बना लिए हैं, छोटे-छोटे, अ, फालतू डिब्बों को मैं फेंकती नहीं हूँ, कलर करके कुछ ऐसे मैं इसमें ग्रो करती हूँ। सिंगोनियम दोस्तों, मज़ा आ जाता है सिंगोनियम को जो आप, अ, मल्टीप्लाई करते हैं, किसी भी छोटे से बॉटल में काट कर आप लगा दीजिए उसको, चाहे तो आप पानी में भी ग्रो कर सकते हैं। एक पुराना जग है, पेंट करके मैंने इसको पानी में ग्रो कर दिया है। तो सिंगोनियम भी कई वैरायटीज़ के हैं। ये देखिए, इसमें वाइट थिन लाइनिंग के साथ ये सिंगोनियम है। ये वेरीगेट, ये कॉमन लीव्स वाले सिंगोनियम हैं दोस्तों, जो हर जगह देखेंगे ये सिंगोनियम। और एक ये है दोस्तों मार्बल सिंगोनियम। धूप बहुत तेज है, आ, मे भी आपको अच्छे से दिखाई दे रहा होगा। सिंगोनियम में मेरे कितने अच्छे अच्छे वैरायटीज हैं। यहाँ देखिए पिंक, अ, सिंगोनियम है। तो दोस्तों आज मैं बताऊंगी कुछ ऐसे plants हैं जो बिना केयर के, जिसको आप कह लीजिए बहुत लेस केयर में भी आपको बहुत बेहतरीन रिस्पांस देते हैं। तो सबसे पहला मैं नाम लेना चाहूँगी मेरा ये एरिका पाम। दोस्तों एरिका पाम मैं बहुत इसका लेस केयर करती हूँ, मतलब लगा कर मैंने जैसे छोड़ दिया, बस वो हालत है। और ये देखिए इस पॉट में मैंने लगाया है, मिट्टी के गमले में है। ये जो फाइबर का गमला देख रहे हैं उसके अंदर मिट्टी का गमला है। और मेरा ये आंगन एरिका पाम की वजह से एकदम फुल ये बुशी हो चुका है और मेरे आंगन को एक बहुत ही सुंदर लुक दे रहा है। जंगल एक मैंने क्रिएट कर दिया। एक एरिका पाम मैंने इधर लगाया दोस्तों, और आप देख रहे हैं कि ये कितना सुंदर बुशी हो गया है। फाइबर के ऊपर मैंने मिट्टी के गमले में ग्रो किया है। मनी प्लांट का यहाँ पे मैंने दोस्तों ग्रो किया है एक, अ, लकड़ी का जो मॉस स्टिक आता है उसमें, और देखिए कितना प्यारा लुक मनी प्लांट का।
दूसरा ये लेस केयर वाला प्लांट होता है मनी प्लांट, जिसका कोई भी कटिंग कहीं भी आप लगा दो दोस्तों, देखिए बहुत तेज़ी से रन करने लगता है। तो ये भी एक लेस केयर प्लांट है। और तीसरा प्लांट है ये मॉन्स्टेरा। मॉन्स्टेरा की छोटी सी कटिंग मैं लेकर आई थी आपको यहाँ नर्सरी से। और ये देखिए मैंने यहाँ पे एक मॉस स्टिक अपने घर में मैंने बनाया था, उसके ऊपर मैंने नारियल को फिर जो नारियल के जो जटा होती है, नारियल के जो स्क्रब होते हैं, उसको मैंने ज्वाइन करके दूसरा यहाँ पे मैंने लगा दिया मॉस स्टिक। और देखिए ये मॉन्स्टेरा मेरा कितना बुशी एकदम बड़ा हो चुका है एकदम। तो ये मेरा जंगल है दोस्तों। और तीसरा प्लांट है जो बहुत ही लेस केयर में होता है वो दोस्तों स्नेक प्लांट। आप देखिए कितना बड़ा, कितना घना, कहीं भी मैं इसकी कटिंग लगा देती हूँ दोस्तों, और ये बहुत अच्छा रिस्पॉन्स देता है। साथ में मैंने मैं दे, मैंने इसको कॉम्बिनेशन दिया है रोहियो प्लांट के साथ। रोहियो प्लांट एक बहुत ही प्यारा प्लांट है, उसके पीछे देखिए पर्पल होता है और इस तरह से ग्रीन होता है। और मैंने नीचे एक लंबे से ट्रे वाले पॉट में मैंने लगाया है स्नेक प्लांट के साथ, इसको कॉम्बिनेशन में रखा है जो बहुत ही अच्छा लुक दे रहा है। नेक्स्ट प्लांट है दोस्तों ये पाम। पाम भी बहुत अच्छा प्लांट है जो बहुत लेस केयर में चलता है। आगे चलते हैं दोस्तों। स्पाइडर प्लांट भी दोस्तों बहुत अच्छा प्लांट है जो बहुत ही लेस केयर में आप जैसे भी ग्रो करो वो वैसे ही ग्रो होता है। मैंने देखिए कई तरीके से यहाँ स्पाइडर प्लांट को ग्रो किया है और स्पाइडर प्लांट को मैंने सिंगोनियम के साथ ग्रो किया है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, मार्बल के साथ मैंने, मार्बल सिंगोनियम के साथ मैंने स्पाइडर प्लांट ग्रो किया है और कितना अच्छा ये ग्रो कर रहा है। ये देखिए इसके पब्स हैं एकदम नीचे नीचे, ये मैंने स्टैंड में इसको रखा है इस गमले को। और ये देखिए नीचे नीचे ये पूरे इसके पब्स हैं जो ऐसे लटकते हैं, क्योंकि ये लंबे स्टैंड पे है। देखिए बहुत लंबा स्टैंड है तो उसमें ये पब्स कितना नीचे नीचे लटक रहा है। इसमें भी देखिए मैंने अटैच कर दिया है सिंगोनियम को और स्पाइडर प्लांट्स को, और इसके पब्स आप देख सकते हैं कितने लंबे हैं। ये देखिए दोस्तों, एकदम आप ज़मीन छूने जा रहे हैं। स्नेक प्लांट की कटिंग मैंने कई जगह दोस्तों लगाई है। एक छोटे से देखिए पॉट में लगाई है, इसमें भी इतना अच्छा ग्रो कर रहा है। और बड़ा ही रफ टफ सा ये है दोस्तों डेविल्स बैकबोन, जो बहुत ही अच्छा रिस्पांस देता है। इसकी कटिंग एक छोटी सी लाइए, ये एक टेबल टॉप की तरफ भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। छोटे से प्लांटर में मैंने लगाया है। और देखिए इसको पत्ते इसके बहुत हार्ड होते हैं, थोड़ा कम पानी में ये बहुत अच्छा चलता है।
तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। आप subscribe करिए मेरे चैनल को और क्या चाहते हैं आप आप वो भी बताइएगा, किस plants के केयर, किस plants के बारे में आप जानना चाहते हैं। तब तक के लिए till then friends, go green, go safe, bye bye.